ये जो इतनी सारी हरी मिर्च आप इस plant में देख रहे हैं, पहले ऐसे नहीं था, इस plant की ग्रोथ भी इतनी अच्छी से नहीं हो रही थी, लेकिन अब आप देखिए एकदम मिर्च से भरा हुआ है। ये देखिए, ये पुराना वीडियो है और इस समय इसके पत्ते देखिए किस तरीके से हो रहे हैं। ग्रोथ भी उतनी अच्छी नहीं थी और इसमें जो मिर्च लगी थी उसके साइज़ भी बहुत छोटे थे। मैं अभी आगे वीडियो में आपको दिखाऊंगी। तो अब मैंने ऐसा क्या किया है, कौन सा fertilizer, कौन सी केयर की है जिससे मेरे plant में इतना अच्छा रिजल्ट मिला है, आज का वीडियो इसी से रिलेटेड है। तो देरी ना करते हुए चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? love forgardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो ये जो मौसम चल रहा है इसमें plant की ग्रोथ तो अच्छी होती है, साथ साथ में अगर आप fertilizer थोड़ा सा दे देते हैं तो जो ग्रोथ होती है वो और तेज़ी से होना शुरू कर देती हैं। साथ साथ में उसको उसके हिसाब से fertilizer, उसका माहौल भी देना होता है, तभी कोई plant प्रॉपर ग्रोथ करता है। तो किस plant की क्या रिक्वायरमेंट है उसको जानना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद आप fertilizer पे फोकस करेंगे तो ये दोनों चीज़ें मिलके फिर plant की ग्रोथ को तेज़ कर देंगी। तो ये जो आप इस समय वीडियो देख रहे हैं ये प्रेजेंट टाइम का वीडियो है और इस समय मिर्च बहुत अच्छी क्वांटिटी में लगी हुई है। और मिर्च के साइज़ भी आप देखिए, मतलब ये देसी मिर्च है तो बहुत लंबी नहीं होती है, लेकिन फिर भी आप देखिए बहुत छोटा साइज़ नहीं है। मिट्टी में देखिए हल्की सी नमी है, तो ऐसी नमी बरकरार रखनी है, खासकर जब गर्मी का मौसम होता है, क्योंकि अगर आप मिट्टी में ज़्यादा दिनों तक पानी नहीं देंगे तो वो मिट्टी सूख जाएगी और plant की जो ग्रोथ होती है ना वो भी रुक जाएगी। तो इसलिए हमेशा पानी जो दें वो ऐसे दें कि मिट्टी में हमेशा गमले में नमी बनी रहे, तो इससे ग्रोथ पे बहुत अच्छा असर पड़ता है। देखिए ये पुराना वीडियो है जब पौधे की ग्रोथ उतनी अच्छी नहीं हो रही थी। आप ऊपर के पत्ते देखिए थोड़े से येलो टाइप के भी हो रहे हैं और जो हरी मिर्च थी इसको मैंने तोड़ा नहीं था तो काफ़ी दिनों से पड़ी हुई थी तो ये लाल हो गई थी, क्योंकि इनके साइज़ भी उतने अच्छे नहीं थे, बहुत छोटी छोटी मिर्च थी। अभी मैं आपको तोड़ने के बाद दिखाऊंगी। दरअसल मुझे लाल मिर्च चाहिए थी तो इस वजह से मैंने इन्हें तोड़ा नहीं था, मैंने इनको ऐसे ही छोड़ दिया था कि जब ये पक जाएंगी फिर मैं इन्हें तोड़ूंगी, उसके बाद सुखा के आप इसका यूज़ कर सकते हैं। लेकिन क्या हो रहा था ना कि लाल मिर्च को डेवलप करने के लिए, मतलब इसको पकाने के लिए plant को बहुत मेहनत करनी होती है, एक्स्ट्रा फूड की भी ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे में क्या होता है ना, plant की ग्रोथ पे बहुत असर हुआ। उसने अपनी सारा एनर्जी, सारा फूड सीड को ग्रो करने में, डेवलप करने में लगा दिया, इसलिए plant की कंडीशन देखिए कुछ खास आपको नहीं दिख रही होगी। तो यहाँ पे मैंने दो तीन काम किए थे। सबसे पहले तो मैंने सारी मिर्च को तोड़ लिया था। मिर्च को तोड़ने के बाद मैंने इसकी ऊपरी लेयर की थोड़ी सी सफाई की थी, मिट्टी की गुड़ाई की थी और plant की ऊपर से थोड़ी सी सॉफ्ट प्रूनिंग भी कर दी थी। सॉफ्ट प्रूनिंग से क्या होता है ना कि plant में फिर न्यू ग्रोथ बहुत तेज़ी से आती है।
और उसके बाद फिर मैंने इसे कुछ fertilizer भी दिए थे, तो fertilizer के बारे में भी मैं अभी आगे आपको बताऊंगी। क्या होता है मानसून में तो खासकर plant की सफाई बहुत ज़रूरी होती है। अगर आप सफाई नहीं करेंगे तो इसमें कीड़े बहुत तेज़ी से लगते हैं, उसके बाद फिर उनको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है। ये देखिए इतनी सारी लाल मिर्च मुझे मेरे plant से मिली थी, पर साइज़ आप देखिए कितना छोटा है। तो इसी वजह से मैंने ये सारी तोड़ी हैं और अब मैं इनको फिर वापस से fertilizer दूंगी। तो मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर ली है। गुड़ाई करने के बाद ऊपर वाली जो आप देख रहे हैं ना पोर्शन, इनमें थोड़ी सी मैंने सॉफ्ट प्रूनिंग कर दी थी। उसका वीडियो मुझसे डिलीट हो गया, नहीं तो मैं आपको दिखाती। अब मैं आप fertilizer बता देती हूँ। तो ये जो देखिए fertilizer आप देख रहे हैं इस बाल्टी में, इसमें मैंने कुछ चीज़ें मिक्स की थी। जैसे मैंने नीम की खली इसमें डाली थी, लकड़ी की राख और एप्सम सॉल्ट डाल के इसको तीन दिन तक भिगाया था। उसके बाद फिर मैंने इसको कुछ पानी में डाइल्यूट करके यूज़ किया था। अगर आप इसकी डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अगर आप फेसबुक पे इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, या फिर अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं इसका लिंक शेयर कर दूंगी। तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया था तीन चार दिन बाद, फिर इसको हम डाइल्यूट करेंगे और डाइल्यूट करने के बाद मैंने ये fertilizer अपने Plants को दिया था, सभी Plants को दिया था। तो इसके बाद जो रिज़ल्ट मिला है ना, उसके मतलब मैं आपको बता नहीं सकती, इतना बढ़िया रिज़ल्ट इसका मिला था। और इसको महीने में सिर्फ एक ही बार देना है। अगर आप चाहते हैं कि ग्रोथ और फास्ट हो जाए तो आप बहुत हुआ तो 20 से 25 दिन में एक बार दे सकते हैं, बाकी इससे कम टाइम में नहीं देना है, 20 से 25 दिन या फिर एक महीने में एक बार। उसके बाद बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलता है। हाँ, एक चीज़ और है, आपको मिर्च के पौधे को फुल सनलाइट में रखना होगा। मेरा जो मिर्च का पौधा है वो पूरे दिन धूप में पड़ा रहता है, बस पानी का ध्यान रखना है, मिट्टी सूखनी नहीं चाहिए। दूसरी बात, हर हफ्ते आपको एक अच्छा नीम ऑयल लेना है और उसका स्प्रे करना है ताकि इंसेक्ट ना आए। और मानसून में तो बहुत तेज़ी से आते हैं। सावधानी क्या रखनी है, जब भी आप इंसेक्टिसाइड स्प्रे करेंगे आपको ध्यान रखना है कि ये काम सुबह करना है, शाम को नहीं करना है, दोपहर में नहीं करना है, मॉर्निंग में करिए छः बजे के आसपास। तो इसके बाद रिजल्ट बहुत ही अच्छे मिलेंगे आपको। मिर्च के पौधे में एक प्रॉब्लम और आती है, इसके फूल खिलते हैं लेकिन वो मिर्च में कन्वर्ट नहीं होते हैं। क्या होता है वो मिर्च के जो फूल होते हैं वो गिर जाते हैं, सूख जाते हैं। तो इसके लिए आप चाहें तो आयरन डस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक लीटर पानी में आप एक चम्मच आयरन डस्ट घोल के और plant को दे दीजिए। अगर आपका पौधे का साइज़ या पॉट का साइज़ छोटा है तो आप आधे लीटर पानी में घोल के दे दीजिए, आधा चम्मच, मतलब पौधे के और plant के साइज़ के हिसाब से आप ये क्वांटिटी ले सकते हैं। तो क्या होगा ना, इसका झड़ना बंद हो जाएगा। कभी भी आप केमिकल इंसेक्टिसाइड स्प्रे ना करें। कोई भी आपके पास वेजिटेबल या फ्रूट का plant होगा तो उस पर आप केमिकल इंसेक्टिसाइड स्प्रे ना करें, क्योंकि केमिकल इंसेक्टिसाइड स्प्रे करने से भी क्या होता है ना कि फिर इन जो हनी बीज वगैरह होती हैं ना, वो हमारे plant पे नहीं आएंगी, और जब वो नहीं आएंगी तो पॉलिनेशन नहीं हो पाएगा और ऐसे में फिर जो फूल होते हैं वो मिर्च में कन्वर्ट नहीं होंगे और झड़ना शुरू कर देंगे।
तो इसलिए केमिकल इंसेक्टिसाइड से दूर रहें और केमिकल fertilizer भी ना दें। केमिकल fertilizer देने से क्या होता है ना कि जब आप बाहर से भी केमिकल खा रहे हैं और आप अगर अपने घर में भी उसको केमिकल fertilizer दे रहे हैं तो फिर क्या फ़ायदा इतनी मेहनत करने का। ये देखिए मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई और मेरे बैंगन के plant की आप हालत देखिए। मतलब बैंगन का plant तो ठीक है, लेकिन मैंने बहुत लंबे समय से बैंगन तोड़े नहीं, ये सोच के कि थोड़ा बड़े हो जाएंगे तब तोड़ूंगी, और उसके बाद फिर मैं थोड़ा बिजी हो गई, मेरी तबीयत ख़राब हो गई और मेरे सारे बैंगन पक गए हैं। इस समय आप देखिए जो वाइट वाले बैंगन थे वो पीले हो गए हैं एकदम, और जो ये बैंगनी वाले बैंगन थे इनकी भी हालत ख़राब हो चुकी है। तो अब तो ये गाय वगैरह ही खा पाएंगी, हम इंसान तो नहीं खा पाएंगे। तो लापरवाही नहीं करनी चाहिए। मुझसे ये देखिए इतनी लापरवाही हो गई, इतने सारे बैंगन मेरे वेस्ट हो गए, कहाँ मैं इनको सब्जी बना के खा सकती थी। तो बहुत तकलीफ़ हो जाती है अगर आप ज़रा सा भी बीमार पड़ जाते हो या कहीं चले जाते हो तो हम अपने plant की उतनी प्रॉपर केयर नहीं कर पाते। ऐसे में नुकसान बर्दाश्त नहीं होता है, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है Gardening में, कितना हमको अपना टाइम देना होता है, सुकून भी वहीं मिलता है लेकिन मेहनत भी उतनी ही करनी पड़ती है। और हाँ, आप चाहें तो ना लकड़ी की राख का छिड़काव भी कर सकते हैं मिर्च के plant के ऊपर, अगर बहुत ज़्यादा इंसेक्ट लग रहे हैं तो उससे भी थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है, पर ज़्यादा नहीं करना चाहिए, थोड़ा बहुत छिड़काव ही किया जाता है। ये मेरे रोज़ के plant है और इस सब की भी ग्रोथ इस समय काफ़ी अच्छी चल रही है, तो मैंने सोचा आप लोगों को थोड़ा सा दिखा दूं। तो हरी मिर्च के पौधे से संबंधित मैंने सारी जानकारी दे दी है। इसके बाद भी अगर कोई क्वेश्चन या कंफ्यूजन रहता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।